से पहले डिस्क्लेमर को अवश्य पढ़ें। सब्सक्राइब करिए हमारी premium service short term, medium term, long term technical pick portfolio management service. आप हमें मेल करें, व्हाट्सअप करें, डिस्क्रिप्शन में जाएं, RazorPay लिंक पर क्लिक करके सर्विस को तुरंत एक्टिवेट करें। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, जिससे स्टॉक मार्केट के लेटेस्ट अपडेट्स एंड न्यूज आपको मिल सके। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। अगर आप भी यूट्यूब चैनल क्रिएट करके अर्न करना चाहते हैं तो आप हमारी टेक्निकल टीम की हेल्प ले सकते हैं। तुरंत संपर्क करें, यह बिल्कुल फ्री है। एडवर्टाइज करिए अपने प्रोडक्ट और सर्विस को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से, यह बिल्कुल फ्री है। आज हम आपको अवंती फीड्स लिमिटेड कंपनी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसा है, इस कंपनी के फंडामेंटल्स और टेक्निकल कैसे हैं, कंपनी फ्यूचर में कितना ग्रो कर सकती है, इसके टारगेट कितने हैं, कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसा है, अब क्या आपको इसके स्टॉक्स में निवेश करना चाहिए, क्या इसके शेयर्स को खरीद लें, किस प्राइस पर खरीदें, किस प्राइस पर बेच दें, क्या टारगेट है, कब तक होल्ड करना है, सारे प्रश्नों के उत्तर इसी वीडियो में आपको मिलने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आधा अधूरा वीडियो ना देखें, वीडियो को स्किप करके ना देखें। इससे जानकारी के अभाव में अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेते हैं तो वो गलत हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। तो सारी चीज़ों को ध्यानपूर्वक सुनें और इसके बाद ही आप स्वयं फैसला करें कि आपको क्या करना है। अवंती फीड्स लिमिटेड कंपनी की वेबसाइट पर आप हैं। जैसा कि एक नाम है फीड्स, तो ये फूड्स बनाने का काम करती है और क्या फीडिंग करती है आपको हम बताएंगे। देखिए आपकी स्क्रीन के सामने कई इमेजेस फ्लैश हो रही हैं। At the forefront of global aquaculture, तो ये कंपनी एक्वाकल्चर के लिए फूड बनाती है, फीडिंग करने का सामान तैयार करती है। ये देखिए इस तरह के quality feed for consistent yield, इस प्रकार के पैकेज्ड फूड बनाने का काम करती है ये कंपनी। ये देखिए प्रिसाइज प्रोसेसिंग मेथड्स, तो फूड प्रोसेसिंग का काम यहाँ पर हो रहा है। Unwavering commitment to sustainability, company sustainability के लिए काम करती है और पर्यावरण का ख्याल रखती है। Strong adherence to quality assurance, company quality के लिए बहुत ही ज़्यादा सजग है और क्वालिटी पर ध्यान देती है। Bridging the gap between healthy and delicious, तो हेल्दी फूड बनाती है और डिलीशियस फूड भी तैयार करती है अपने कस्टमर्स के लिए। Enjoyed by consumers around the globe, इनके फूड प्रोडक्ट्स पूरे विश्व में, संसार में इस्तेमाल किए जाते हैं, लोग उसका आनंद उठाते हैं।
चलिए और भी जानकारी मैं देने जा रहा हूँ आपको। Future Fortune 500 India's largest corporations, तो अवंती फीड्स कंपनी को फॉर्चून 500 कंपनीज में शामिल किया गया है। 28 plus years of progress in aquafeed and its exports. तो कंपनी एक्वाफीड्स तैयार करती है, मतलब पानी में रहने लोगों के लिए भोजन पैकेज्ड फूड तैयार करती है और इस फील्ड में इस कंपनी को 28 सालों से ज़्यादा का अनुभव है। इनके पास 2800 प्लस एम्प्लॉइज काम करते हैं, 16,000 से ज़्यादा फार्मर्स का नेटवर्क है इनके पास और 22 प्लस एक्सपोर्टेड कंट्रीज हैं। तो 22 से ज़्यादा देशों में ये अपने पैकेज्ड फूड को एक्सपोर्ट करते हैं। 5 श्रिम्प फीड यूनिट्स हैं इनके पास और इसकी क्षमता है 6 lakh ton per annum. 2 shrimp processing units हैं इनके पास और इनकी कैपेसिटी है 22,000 ton per annum. 500 million PL hatchery है इनके पास और टू ट्वेल्व हंड्रेड एम टी फार्म्स हैं। कंपनी हैचरी पर काम करती है। High grade inputs and advanced machinery for seed production, disease monitoring and biosecurity measures पर काम करती है कंपनी। कंपनी के पास फार्म्स हैं, extensive network of fish and shrimp farms इनके पास, managed by seasoned farmers using sustainable aquaculture practice. Feeds carefully formulated and nutritionally well balanced shrimp feed supplied to farmers through seed selection and seed quality analysis. तो इस प्रकार के सीड्स जो हैं डिस्ट्रीब्यूट करते हैं फार्मर्स को। Frozen, a wide range of high quality frozen products in raw, cooked and value added categories. तो इस प्रकार के फ्रोजन प्रोडक्ट्स तैयार करती है ये कंपनी और ये रॉ है और cooked and value added category में आते हैं। Licensed by the world's leading aquaculture and food safety councils. तो इनको कई फूड Leading aquaculture and food safety council से इनको लाइसेंस मिल चुका है, जैसे कि आईएसओ 22000 2005 से इनको लाइसेंस मिला है। Global aquaculture alliance, IFS food, FSSC food से इनको लाइसेंस मिल चुके हैं। हलाल सर्टिफाइड है ये। नो हरम प्रोडक्ट और procedure is used during the foods manufacturing और प्रोसेसिंग। तो हलाल से भी सर्टिफाइड हैं ये, इनको लाइसेंस मिला हुआ है। Extending our service to the people of the community. तो बिजनेस के अलावा ये कंपनी जो है सोशल वर्क में भी आगे है। एजुकेशन, बच्चों के एजुकेशन के लिए काम करती है, हेल्थ केयर के लिए काम करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भी काम करती है, एनवायरनमेंट का ख्याल रखती है और दूसरों के लिए भी काम करती है, इमरजेंसी सर्विस भी देती है ये कंपनी और स्पोर्ट्स में भी पार्टिसिपेट कराती है अपने एम्प्लॉयज को और उनके हेल्थ का भी ध्यान रखती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अवंती फीड्स एक मानी हुई, जानी हुई और ग्रोइंग कंपनी है। अब चलिए हम आपको बताते हैं इस कंपनी में कैसे निवेश करें। ग्रो की वेबसाइट में जाएं, अवंती फीड्स शेयर या स्टॉक को सर्च करें। फूड प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी है। करंट मार्केट प्राइस है 520 रुपीज़ और वन वीक में इसने सिक्स पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। गिरावट हो चुकी है इस स्टॉक में। वन मंथ में twelve point four five percent गिर चुका है ये स्टॉक। वन ईयर में एट पॉइंट वन टू परसेंट का रिटर्न दिया है। थ्री इयर्स में fifty one point two nine percent का रिटर्न दिया है और फाइव इयर्स में one hundred forty point one two percent का रिटर्न दिया है। तो फाइव इयर्स में इसने आपके निवेश को लगभग तीन गुना कर दिया है, जो कि एक शानदार रिटर्न है। टेक्निकल चार्ट देखकर हम आपको बताएंगे कि इसमें अभी आपको निवेश करना चाहिए या नहीं, या किस लेवल पर निवेश कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये स्टॉक जो है अपने ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है, ओवरसोल्ड जोन से भी नीचे जा चुका है और इस स्टॉक में अभी सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है, लेकिन कुछ समय बाद इस स्टॉक में एक अच्छी रिकवरी देखने को मिलेगी। तो आप इसमें पोजीशन बना के चल सकते हैं, क्योंकि इसके फंडामेंटल्स तो स्ट्रॉन्ग हैं ही, तो फंडामेंटल के आधार पर आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। चलिए इसके कुछ कंपनी के हम आपको परफॉर्मेंस बता देते हैं। 52 वीक लो 410 रुपीज़ है, 52 वीक हाई 674 रुपीज़ है। तो 52 वीक हाई से इस स्टॉक में बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है, जो आपके लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है। मार्केट डेप्थ की बात करें तो बाय ऑर्डर क्वांटिटी 54% है और सेल ऑर्डर क्वांटिटी 45% है। तो आज के दिन बायर्स हावी हैं, इस स्टॉक में ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक्स की खरीदारी कर रहे हैं और सेलर्स जो हैं कमज़ोर पड़ गए हैं।
कंपनी के फंडामेंटल्स हम आपको बता रहे हैं। मार्केट कैप 7123 करोड़ की एक मिड कैप कंपनी है। पी रेशो बहुत ही अट्रैक्टिव हो चुका है, 19.78 पर आ गया है। पीबी रेशो 4.04 है। इंडस्ट्री पी 21.07 का है। तो अपने इंडस्ट्री पी से लो पी पर ट्रेड कर रहा है स्टॉक और खरीदारी का बेहतरीन मौका आपको दे रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी जो है 22.75% की बहुत ही शानदार रिटर्न ऑन इक्विटी है इस स्टॉक की। ईपीएस 15.19, डिविडेंड यील्ड भी है इसकी 1.20% की, बुक वैल्यू 129.88 की है। फाइनेंशियल देखिए, रेवेन्यू जो है लगातार दो क्वार्टर्स में गिरावट जारी है। प्रॉफिट में तेजी आई है दिसंबर 21 के क्वार्टर में और नेटवर्थ में एक अच्छा जंप देखने को मिला है। ईयरली नेटवर्थ तेजी से ग्रो हो रही है, हर साल इनकी।